कि अगर कोर्ट में कोई जज साहब बैठे हैं और कोई एक्स वाई जेड जाकर उनको माँ बहन की गाली करके चला आए अकेले में, तो क्या उनके ऊपर मुकदमा दर्ज नहीं होना चाहिए? कि जुडिशरी में आरक्षण होना चाहिए।
इस वक्त हमारे साथ HAM Party के राष्ट्रीय प्रवक्ता Danish Rizwan हैं और उनसे हम बात करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट की जो कल एस सी पे वर्डिक्ट आई है उसको लेकर के ये क्या कहते हैं। मेरा आपसे सवाल ये है कि मैक्सिमम जो अपराध होते हैं वो हमेशा प्राइवेट जगह पे ही होते हैं, अंधेरे में होते हैं, कभी पब्लिक प्लेस पे नहीं होते हैं। इस पे आपका क्या कहना है?
देखिए, वैसे तो न्यायालय पर कोई टिप्पणी करने से मैं हमेशा परहेज करता हूँ,
हम्म,
लेकिन इस तरह के ऑर्डर्स पर कहीं ना कहीं से सवाल उठने लाजमी है।
हम्म,
अब मैं ये कहूँ कि जज साहब अकेले कमरे में बंद हैं, हालांकि मैं कहूँगा तो हो सकता है मेरे ऊपर ये लगे कि भाई कोर्ट के ख़िलाफ़ अपमानजनक शब्दों का प्रयोग किया,
हम्म,
लेकिन मैं क्षमा चाहता हूँ उसके लिए पूर्व में। मैं सिर्फ न्यायालय को इस तरह के वर्डिक्ट देने से पहले इस बात को भी सोचना चाहिए मेरे ख्याल से कि अगर कोर्ट में कोई जज साहब बैठे हैं और कोई एक्स वाई जेड जाकर उनको माँ बहन की गाली करके चला आए अकेले में, तो क्या उनके ऊपर मुकदमा दर्ज नहीं होना चाहिए?
हम्म,
क्या न्यायालय में की गरिमा धूमिल नहीं होगी इससे? इस तरह के वर्डिक्ट को लेकर के ही हमारे नेता ने स्पष्ट तरीके से कहा है कि SC ST Act को संविधान की नवी अनुसूची में शामिल होना चाहिए और इसके लिए जल्दी हम प्रधानमंत्री से मिलेंगे कि हर मामले पे हम देखते हैं कि कोई ना कोई न्यायालय हस्तक्षेप कर जाता है और किसी तरह के इस तरह का एक जजमेंट दे देता है और उसके बाद फिर हम सड़क पर उतरना पड़ता है और बताना पड़ता है कि भाई इसमें कंट्रोल करिए आप।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो संविधान के नवी अनुसूची में जब तक SC ST Act नहीं आएगा तब तक इस तरह के ऑर्डर्स आते रहेंगे। इसलिए हम देश के प्रधानमंत्री से, देश के राष्ट्रपति से तुरंत इस मामले में हस्तक्षेप की मांग कर रहे हैं और SC ST Act को संविधान के नवी अनुसूची में शामिल करने की बात कह रहे हैं।
क्या आपको नहीं लगता कि समाज के उन वंचित और हाशिए पर खड़े वर्गों को जो कल की वर्डिक्ट है उसके बाद परेशानियों का सामना करना पड़ेगा?
बेशक करना पड़ेगा, मैं इसीलिए कह रहा हूँ बेशक करना पड़ेगा। आप बंद कमरे में बुला करके किसी को माँ बहन की गाली दे करके कहेंगे कि भाई ये गलत, इस पर आप केस नहीं कर सकते, कैसे नहीं कर सकते भाई? बंद कमरे में तो बहुत कुछ हो जाता है, तो क्या मुकदमे नहीं होते हैं?
हम्म,
एकदम मुकदमे होते हैं, लेकिन आप एस सी एस टी को वंचित कर रहे हैं कि भाई आप SC ST Act में केस नहीं कर सकते, ये गलत है। और इसके लिए निसंदेह हमारे नेता ने स्पष्ट तरीके से कहा है कि देश के प्रधानमंत्री से मिलेंगे, पार्लियामेंट में यह मामला है और संविधान के नवी अनुसूची में SC ST Act को शामिल किया जाए।
हम्म। तीन जजों की बेंच ने इस तरह का फै, मतलब फैसला दिया है, जस्टिस एल नागेश्वर राव, हेमंत गुप्ता और अजय रस्तोगी, जिनमें से एक भी एस सी एस टी समुदाय से नहीं आते हैं। बावजूद इसके किसी ने हस्तक्षेप नहीं किया या फिर उनको इस तरह के फैसले लेने से पहले। जी।
देखिए, इसीलिए हम सीधे तौर पे कह रहे हैं कि जुडिशरी में भी आरक्षण होना चाहिए।
हम्म,
बाज किया जाने परसों की पीड़ा, जिसको कभी जन्म, जिसने कभी बच्चे को जन्म ही नहीं दिया, उसको क्या पता लगेगा कि प्रेगनेंसी में क्या होता है।
हम्म, हम्म, हम्म,
वही स्थिति आज जुडिशरी की हो गई है। जिन लोगों ने दलित आदिवासियों के दर्द को कभी देखा ही नहीं है, उनको क्या पता है कि क्या होता है।
हम्म,
सर पे टट्टी कैसे उठा के लेके जाई जाती है, उसने देखा ही नहीं है। उसने देखा ही नहीं है कि किस तरीके से पढ़े लिखे होने के बावजूद जातिगत टिप्पणी करी जाती है। किस तरीके से आज भी अगर कहीं कचरा होता है तो लोग ये नहीं कहते हैं कि फला साहब आकर उठा लीजिए, सीधे कहते हैं कि किसी शेड्यूल कास्ट को जाकर कहते हैं कि अरे आके उठाओ। तो मुझे लगता है कि जुडिशरी में आरक्षण होना चाहिए, तभी इन तमाम मामलों का समाधान हो पाएगा।
2018-19 में इससे पहले भी एक SC ST को लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने फैसला लिया था, जिसमें यह था कि तुरंत कार्रवाई नहीं होगी, जैसे अगर उसने यस जी, तो उस क्या आपको ऐसा नहीं लगता कि SC ST के साथ ये बार बार?
फैसला बदला गया ना, तो हम लोगों ने इसी इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि SC ST Act को संविधान की नवी अनुसूची में शामिल करना होगा और जब वो शामिल होगा तभी जाके न्याय मिल पाएगा, नहीं तो न्याय नहीं मिल पाएगा।
शुक्रिया। सुप्रीम कोर्ट ने SC ST पर जो वर्डिक्ट कल दिया उसको HAM Party के राष्ट्रीय प्रवक्ता Danish Rizwan ने पूरी तरह से गलत बताया है। उन्होंने कहा कि ये पूरी तरह से गलत है और इसका हम लोग विरोध करेंगे, प्रधानमंत्री से बात करेंगे और इस फैसले को बदला जाना चाहिए। इसके साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि जुडिशरी में भी आरक्षण होनी चाहिए ताकि सही तरीके से लोग सही न्याय कर सकें। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो आप हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें, हमारे वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अब तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों, सगे संबंधियों में शेयर करें। धन्यवाद।